The Ranveer show clips में स्वागत है आपका। बस देखते रहो और सीखते रहो। बचपन में क्या करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स भी ये पॉडकास्ट सुन रहे हैं, तो screen time को लेकर कुछ रूल्स होने चाहिए बच्चों के लिए, और जो यंग अडल्ट्स हैं उनके लिए भी कुछ screen time गाइडलाइंस दे दीजिए।
सी, सबसे पहले ना प्रॉब्लम ये हो जाती है कि बच्चों का आँखों का चेकअप नहीं होता। So we tell all our patients कि साल में एक बार चेक करा लिया करो, बट कोई नहीं आता। यूजुअली पेशेंट तभी आएगा जब उसकी आंख में प्रॉब्लम होगी।
पर साल में एक बार चेक क्यों करना है?
एक रूटीन चेकअप हो जाता है। There are so many problem जिनको अर्ली स्टेज पे हम डिटेक्ट कर सकते हैं, टाइमली ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ज़्यादा लंबी चल गई हो प्रॉब्लम तो परमानेंट vision लॉस हो सकता है। सो we recommend कि साल में एक बार करा लो, right? But we all understand कोई आएगा नहीं। मतलब टेक आवर एग्जाम्पल, जब तक हमारी बॉडी में कोई प्रॉब्लम नहीं होती usually we are not going to doctors, घर पे रहते हैं ना, अपना करते रहते हैं। सो वी से कि चलो ठीक है, हर साल नहीं आ पा रहे, there are some important milestones, इतने में तो एटलीस्ट चेक करा लो। सो, सबसे पहला माइलस्टोन होता है जब बच्चा नया नया पैदा हुआ होता है। There are so many problems आंखों की, पर्दे की प्रॉब्लम है, रेटिनोब्लास्टोमा, स्क्विंट वगैरह, अगर किसी की आंख में कैटरैक्ट है तो इनिशियल स्टेजेस में उनको ठीक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने ठीक नहीं करा तो पूरी लाइफ के लिए vision जो है वो ख़राब हो जाएगी।
बच्चे के बॉडी में भी कैटरैक्ट हो सकता है।
हो सकता है यंग से यंग नवजात शिशु अभी पैदा हुआ और आंख में कैटरैक्ट है। In fact the youngest patient that I operated for cataract was two months old.
Two months.
People have done it even before also, twenty, twenty eight days, thirty days में भी लोगों ने ऑपरेट करा हुआ है। And the earlier you operate we the better it is, because you see क्या होता है जब नया नया बच्चा पैदा हुआ है ना तो उसकी आंखों की डेवलपमेंट हो रही है। अब आप सोचो उसकी आंख के अंदर का लेंस वाइट है, तो आंख में लाइट जा रही है लेकिन पर्दे तक तो पहुंच नहीं पा रही। तो जब आंख ने देख, देखा ही नहीं कभी, आंख में लाइट गई नहीं प्रॉपरली, तो आंख पूरी लाइफ के लिए कमज़ोर रह जाएगी। इस प्रॉब्लम को हम लोग लेजी आई या अम्ब्लायोपिया कहते हैं। So like we were discussing, कुछ माइलस्टोन्स है। पहला माइलस्टोन है बच्चा पैदा हुआ एक बार तो चेक करा लो। फिर जब तक बच्चे की एज 18 साल हो जाती है तब तक साल में एक बार चेक कराना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस टाइम पे आई डेवलप हो रही है, चश्मे का नंबर अगर चढ़ रहा होगा तो चढ़ना शुरू हो जाएगा। So you need correct prescription glasses. गलत चश्मा पहनाओगे तो पूरे दिन सिर दर्द, आंखों में दर्द रहेगा, चश्मे का नंबर जल्दी जल्दी बढ़ेगा। Then after that we से कि फोर्टी इयर्स के बाद checkups are very important. Forty years के बाद आंखों में कुछ सर्टेन प्रॉब्लम्स हो सकती है, ग्लूकोमा की प्रॉब्लम हो सकती है, अगर डायबिटीज़ है तो आंख के पर्दे में खराबी आ सकती है, कैटरैक्ट की प्रॉब्लम हो सकती है।
ग्लूकोमा क्या होता?
ग्लूकोमा एक कंडीशन होती है जिसमें आंखों के अंदर का जो प्रेशर होता है वो बढ़ जाता है, and glaucoma is called silent thief of sight. तो क्या होता है, ये प्रेशर बढ़ जाता है लेकिन यूजुअली पेशेंट को पता नहीं चलता कि प्रेशर बढ़ा है, क्योंकि इसका कोई सिम्टम नहीं बनता। हल्के बहुत सिम्टम्स बनते हैं कि थोड़ा सा हेडेक हो रहा है, थोड़ा सा आई एक हो रहा है, तो उनको लगता है यार शायद मैं थक गया हूँ, मोबाइल कंप्यूटर पे ज़्यादा काम कर लिया, आई में हल्का सा पेन हो रहा, सिर में हल्का सा पेन हो रहा, but usually it is a symptomless disease.
आई एक
और ये ग्लूकोमा क्या करता है, जब प्रेशर बढ़ता है ना तो हमारी आंख के पीछे जो नस होती है जिसको ऑप्टिक नर्व कहते हैं, ये बढ़ा हुआ प्रेशर उसको डैमेज करना शुरू कर देता है एंड धीरे धीरे vision आपकी डाउन होती जाती है। बट ये इतना स्लो प्रोसेस है कि आपको पता ही नहीं चलता कि आपकी vision डाउन हो रही है। और जब एक सर्टेन स्टेज के बाद आ जाती है तो आपको लगने लगता है मुझे धुंधला दिख रहा है। Now you go see a doctor कि मेरे को धुंधला दिख रहा है, चेक करा, पता लगा रहे आपकी आंख में तो ग्लूकोमा या काला मोतिया है। और जो नज़र आपकी कम हो गई उसको नहीं वापस ला सकते, जो बच गई है उसको बचा सकते हैं। दैट इज़ वाई किसी की फैमिली में अगर हिस्ट्री हो ग्लूकोमा या काले मोतिया की तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि चालीस के बाद वो अपनी आंखों का चेकअप कराए।
जेनेटिक डिजीज है ये।
It is we find it most probably ये जेनेटिक्स से लिंक्ड है। तो अगर पेरेंट्स की आंख में ग्लूकोमा है तो there is a very high chance कि बच्चों की आंख में आ जाएगा।
अगर ओवरऑल आपकी लाइफस्टाइल हेल्दी है, मतलब डाइट साफ है, एक्सरसाइज हो रही है, आप स्लीप पर फोकस कर रहे हो, etcetera etcetera, can you safeguard yourself from eye problems to a large degree या आई आई प्रॉब्लम्स अलग?
You can safeguard from some problems, not all problems. देखो आंखों की ना हजार तरह की बीमारियां हैं, उसमें कुछ बीमारियां लाइफस्टाइल रिलेटेड है, राइट। जैसे हम ये बात कर रहे थे कि मोबाइल कंप्यूटर से चश्मे का नंबर चढ़ रहा है, blue light फिल्टर के क्या क्या हार्म्स हैं, या कुछ लोग आंखों में काजल लगा लेते हैं, कुछ लोग ऐसे मिलते हैं जो आंखों को कंटिन्यूस धोते रहते हैं, कुछ लोग ऐसे मिलते हैं कि आंख की नज़र कम हो रही है, गाजर हरी सब्जियां खाना शुरू कर देते हैं। तो ये कुछ प्रॉब्लम ना लाइफस्टाइल ओरिएंटेड हो जाती हैं। जैसे डायबिटीज़ लाइफस्टाइल की प्रॉब्लम है, उसका असर आपकी आंखों में भी आएगा, किडनी में भी आएगा, हर जगह आएगा। ऐसी हाइपरटेंशन लाइफस्टाइल ओरिएंटेड प्रॉब्लम है, आंखों में उसका असर आएगा। मोबाइल कंप्यूटर में लंबे समय तक काम कर रहे हो, लाइफस्टाइल ओरिएंटेड प्रॉब्लम है, उससे आंखों में चेंजेस आएंगे, ड्राइनेस हो जाएगा, चश्मे का नंबर हो जाएगा। तो कुछ problems can be avoided by modifying your lifestyle, but not all of them.
मतलब ये जो मोबाइल कंप्यूटर का screen time रिलेटेड प्रॉब्लम है, वही रूल है वो twenty twenty twenty, that's the solution.
हाँ, and स्पेशली जो बच्चे हैं उनका तो मोबाइल कंप्यूटर का टाइम आपको थोड़ा रिस्ट्रिक्ट करना चाहिए। So if I have to tell you ideally it is two to three hours in a day, and दो तीन घंटे का या दो घंटे का सन का एक्सपोजर अगर हो जाए तो you can may be prevent चश्मे का नंबर आने के लिए। अच्छा, आज की डेट में ना अगर चश्मे का नंबर आ गया है तो उसको बढ़ने से भी हम रोक सकते हैं। सो, अगर किसी का नंबर मान लो पाँच पहुंचना था तो उसको हम दो या तीन पे रोक सकते हैं। How? By certain lifestyle modifications, mobile computer कम करो, सनलाइट में जाओ। There is a special kind of a drop जिसका नाम है एट्रोपिन। माइल्ड डाइल्यूशन में पॉइंट जीरो वन में यूज़ करते हैं हम, रात को सोने से पहले डालते हैं, बट स्ट्रिक्टली मतलब डॉक्टर से पूछ के डालना है, ऐसा नहीं कि पॉडकास्ट सुन के डाल देना है। And then there are special kind of glasses जिससे हमारा जो रेटिना होता है पेरिफेरल स्टिमुलेशन वगैरह में कुछ चेंजेस करते हैं और उससे चश्मे का नंबर बढ़ने से रुक जाता है, उसको मायो स्मार्ट करके आता है। So we have the technology कि अब हम जेनेटिक काउंसलिंग भी कर सकते हैं कि बच्चों की आंख में चश्मे का नंबर आएगा कि नहीं आएगा। अगर आ गया है तो उसको बढ़ने से भी रोक सकते हैं और अगर लग गया है तो उसको परमानेंटली हटा भी सकते हैं।
परमानेंटली हटा सकते प्रोसीजर्स के थ्रू।
तो लेजर्स एंड आईसीएल।
अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हजार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।